Hello guys, welcome to my channel Pushpa Anu Kajal Khana Khazana में मैं आज आपके लिए लेके आई हूँ नई रेसिपी। चलिए स्टार्ट करते हैं। यहाँ पे मैंने एक पैन लिया, पैन में मैंने तीन टेबल स्पून ऑयल डाला है। ऑयल को हम अच्छी तरह से गर्म होने देंगे। अब इसमें हम डालेंगे कटी हुई बारीक लहसुन की कलियाँ। इसको थोड़ा सा लाल होने देंगे, क्योंकि लहसुन मैंने पहले इसलिए डाला क्योंकि लहसुन थोड़ा पकने में टाइम लगता है, इसलिए थोड़ा लाल हो जाए। उसके बाद हम इसमें ऐड करेंगे ग्रीन चिली कटी हुई बारीक। आप चाहे तो थोड़ी और ऐड कर सकते हैं अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग। इसे इसी तरह चलाते हुए पकाना है, थोड़ा गोल्डन ब्राउन तक, सुनहरा होने तक, जब लहसुन हमारा अच्छी तरह से लाल हो जाए। हमें इसे इसी तरह चलाते रहना है। देखिए लहसुन हमारे लाल हो चुके हैं। हम इसे अब ऐड करेंगे बारीक कटी हुई प्याज। इसको भी हम मिक्स कर लेंगे और इसको भी हम सुनहरा ब्राउन होने तक भूनेंगे। इसे हमें पूरी तरह से नहीं पकाना है। अब हम इसमें ऐड करेंगे बारीक कटी हुई बीन्स। इसको भी हम सब्जी में अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। इसको हमें लो फ्लेम पे पकाना है। अब इसमें हमने ऐड किया है बारीक कटे हुए एकदम पतले पीसेस में आलू। आलू को भी हम इसी में मिक्स करके चारों तरफ अच्छे से हिलाते हुए पकाना है। अब इसे हम दो से तीन मिनट के लिए कवर कर देंगे एकदम लो फ्लेम पर और इसे हम पकने देंगे। दो से तीन मिनट हो चुके हैं। अब इसे हम खोल कर देख लेते हैं। आलू हमारे थोड़े हल्के पक चुके हैं, थोड़े ही रह गए हैं पकने के। अब इसमें हम मसाले ऐड कर देते हैं। देखो इसे हम चारों तरफ चला लेंगे, फिर इसके बाद इसमें हम मसाले ऐड करेंगे। इसमें हम ऐड करेंगे हल्दी पाउडर, रेड चिली पाउडर और थोड़ा सा एक टेबल स्पून गरम मसाला। सभी मसालों को ऐड करके हमें इसे चारों तरफ से अच्छी तरह से चलाते रहना है एकदम लो फ्लेम पर, जिससे मसाला हमारा लगने ना पाए। अगर मसाला लगे तो आप एक दो टेबल स्पून इसमें पानी ऐड कर सकते हैं थोड़ा सा। वैसे हम इसे बिना पानी ऐड किए ही इसे एकदम लो फ्लेम पर पकाएंगे कवर कर कर, और मसाले को हम अच्छी तरह से सब्जियों में ऐड कर देंगे। और फिर इसे हम दो से तीन मिनट के लिए फिर पकने के लिए रख देंगे। चार मिनट हो चुके हैं, हमारी स्टफिंग अब रेडी है। ये देखिए पूरी अच्छी तरह से बनकर तैयार है। अब इसे हम एक चम्मच की मदद से दबाते रहेंगे आलू को, जिससे आलू जो है वो थोड़े खड़े हुए ना दिखे, जिससे स्टफिंग हमें भरने में आसानी होगी। चलिए इसे हम पाँच से दस मिनट के लिए छोड़ देते हैं, स्टफिंग हमें ठंडी होने दें। इसे हम एक प्लेट में निकाल लेंगे।
स्टफिंग को हमने एक प्लेट में निकाल लिया है। स्टफिंग हमारी ठंडी हो चुकी है। अब चलते हैं आटे की ओर। आटे को हमने फ्रिज से एक दो घंटा पहले ही निकाल दिया था। देखिए जिससे ये सॉफ्ट हो चुका है और इसे अभी हम थोड़ा और हाथों से अच्छी तरह से मैश करेंगे। इस तरह कर करके हम इसे अच्छी तरह से एकदम सॉफ्ट कर लेंगे। इसे हाथों से इसी तरह करते रहना है जब तक ये एकदम से सॉफ्ट ना हो जाए। आटा हमारा सॉफ्ट हो चुका है। चलिए अब हम इसके दो पीसेस कर लेते हैं। मदद से इसके आटे के दो पीसेस कर लिए हैं। अब एक पीस को हम इसे लंबा बेलते हुए बना लेना है। इस तरह करके देखिए, इस तरह से करते हुए हम इसे एक लंबा पीस बना लेना है और फिर इसके हम तीन से चार पाँच पीस जितने भी हो सके उतने कट कर लेने हैं। अब हमारे पाँच पीस कट हुए हैं। अब इसमें से हम एक आटे की लोई लेंगे और इसे हम बेलन की मदद से रोटी की तरह बेल लेंगे। ना ज़्यादा लंबा ना ज़्यादा चौड़ा, ठीक ठीक इसे भी बेलना है जिससे इसमें हमारी स्टफिंग अच्छी हो। इसे ज़्यादा ना मोटा मोटा नहीं रखना, हमें इसे पतला ही रखना है। और इसमें एक चम्मच की मदद से हमें इस स्टफिंग भर दी है। देखिए इस तरह करके हमें इसके अंदर स्टफिंग भरनी है और फिर हमें इसे इस तरह करके इसे चारों ओर से दबा देना है। हम उंगलियों की मदद से इसे चारों तरफ से इस तरह दबाएंगे, ये हमारे खुलेंगे नहीं। देखिए इस तरह करके हम इसे चारों तरफ से कैसे फिंगर की मदद से हम इसे दबा देंगे और फिर हाथों की मदद से इसको हम प्रेस कर देंगे और एक पेटीज जैसा शेप दे देंगे। ये देखिए अब हमारा एक पीस बनकर तैयार है। अब इस तरह करके हम दूसरा भी पीस तैयार कर लेंगे और उसमें भी हम इसी तरह स्टफिंग भरकर तैयार कर लेंगे। देखिए इसको भी हमें उसे इस तरह करना है। हमें स्टफिंग को सही से भरना है क्योंकि बाहर की ओर निकले ना इसे, और चारों तरफ हमें फिंगर की मदद से ही टैप टैप करके दबा देना है। ये हमारी खुलेगी नहीं स्टफिंग क्योंकि ये आटे की है। हमें इस पर कोई पानी या कोई घोल लगाने की ज़रूरत नहीं है। और इसे भी हम हाथों से टैप कर करके बना लेंगे। इस तरह करके हम इसके सारे पीसेस बना लेंगे। अब आप देख सकते हैं हमारे सारे पीसेस रेडी हैं। अब चलते हैं हम गैस की ओर और, इसे हम शैलो फ्राई करेंगे। मैंने एक पैन में तीन से चार टेबल स्पून ऑयल डाल दिया है और उसमें हम एक एक पीस करके हम इसको पैन में डाल देंगे और एकदम लो फ्लेम पर पकने देंगे। इसी तरह हमें इसे उलट पलट के दोनों तरफ लो फ्लेम पर पकाना है। इस तरह करके हम इसे दोनों तरफ पका लेंगे।
अब आप देख सकते हैं हमारा नाश्ता रेडी है। देखिए दोनों तरफ़ से कितना क्रिस्पी और कुरकुरा बनकर तैयार है। तो आपको हमारे गुथे हुए आटे की ये रेसिपी कैसी लगी? प्लीज़ अच्छी लगी हो तो लाइक और सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thanks for watching.